भी मैं अपना ईमेल ओपन करता हूं या फिर व्हाट्सअप चेक करता हूं या फिर Comment सेक्शन को चेक करता हूं, सबसे ज़्यादा जो मेरे पास कंप्लेंट्स आती हैं वो यही आती हैं, सर recovery agent बहुत परेशान कर रहे हैं, दिन में 50 कॉल कर देते हैं, दिन में 40 कॉल कर देते हैं। समस्या ये बनी हुई है, हम कॉल रिसीव नहीं कर पा रहे हैं। क्यों नहीं कर पा रहे हैं? क्योंकि पूरे तरीके से हम अपने काम पर ध्यान देते हैं, हम बहुत ज़्यादा बिजी रहते हैं। अब उनकी कॉल को अगर हम रिसीव करते रहेंगे तो हम तो पूरे तरीके से अपना बिजनेस व्यापार जो भी है हम नहीं कर पाएंगे। बहुत ज़्यादा दिमाग खराब करके रखा है इन रिकवरी एजेंटों ने। क्या अगर किसी recovery agent की कॉल को हम इग्नोर कर दें तो किसी प्रकार की कोई दिक्कत या परेशानी बनेगी? तो देखो, पहली चीज तो मैं आपको क्लियर कर दूं, जैसे ही आप अपने लोन को डिफॉल्ट करते हैं, एक ईएमआई डिफॉल्ट हुई आपकी, दो ईएमआई डिफॉल्ट हुई आपकी, तीन ईएमआई डिफॉल्ट हुई, आप पूरा ही लोन डिफॉल्ट कर चुके हैं, तो देखो आपको छह से सात महीने तो कंटिन्यू कॉल आती ही आती हैं। जब आप पूरे तरीके से उनको बताते हैं कि भाई आपकी ये प्रॉब्लम है, लेकिन आपकी प्रॉब्लम को फिर भी वो नहीं सुनते हैं। सिर्फ उनका काम तो ये है आपको कॉल करके परेशान करना, डराना, धमकाना, बेइज्जत करना। ज्यादातर जो मेरे देखने में आया है यही है। अब देखो, अगर आप इनकी कॉल को ना भी उठाएं तो कोई परेशानी नहीं होगी, कोई दिक्कत नहीं होगी, कोई मतलब किसी प्रकार की कोई दिक्कत नहीं है आपको। आरबीआई भी इस बात को कहता है कोई ऐसी परेशानी वाली बात नहीं है। लेकिन आपको एक काम करना बहुत ज्यादा जरूरी है। वो क्या करना जरूरी है? आपने जिस बैंक एनबीएफसी से लोन लिया है आप उसको बाय ईमेल सूचित जरूर कर दें, देखिए मेरी ये प्रॉब्लम है और मैं अपने काम में बिजी हूं, मैं आपकी जो रिकवरी कॉल्स हैं लगातार इनका जवाब नहीं दे सकता, मैं आपको फुल एंड फाइनल बता रहा हूं कि मैं इतने समय के अंदर भुगतान करूंगा, अभी मेरे पास में रुपया पैसा नहीं है। आप चाहे एक कॉल कर लो, दो कॉल कर लो, तीन कॉल कर लो, कोई प्रभाव नहीं पड़ने वाला। इसीलिए आप मुझे प्रताड़ित ना कराएं कॉल करके। अगर आप ज्यादा ही मुझे परेशान करते हैं, प्रताड़ित करते हैं, तो मजबूरन मुझे पुलिस प्रशासन का सहारा लेना पड़ेगा, क्योंकि मैं कोई चोर तो हूं नहीं, ना ही मैं कोई फ्रॉड करके भागा हूं। भाई मेरी प्रॉब्लम है, इस वजह से मैं पैसा नहीं दे पा रहा हूं, बस बात खत्म। अब आप दिन रात मुझे अगर परेशान करेंगे तो ये चीज भी सही नहीं है। आरबीआई क्लियर कहता है अपनी गाइडलाइन में कि सुबह सात बजे से लेकर के शाम सात बजे के बीच में ही आपको ये कॉल कर सकते हैं। लेकिन ये क्या करते हैं भैया, ये तो रात को भी कॉल करते हैं लोगों को। मुझे काफी लोगों के कमेंट्स आते हैं, ईमेल आते हैं, जिनमें व्यक्ति बताते हैं सर अब मेरे को रात को दस बजे भी कॉल आई है, रात को बारह बजे भी कॉल आई है। तो ये तो लगातार परेशान करते करते हैं। और एक चीज और आपको ध्यान में रखनी है, कभी भी किसी recovery agent की बातों में और बहकाए में नहीं आना है। अब आप recovery agent की कॉल नहीं भी उठाएंगे, कोई परेशानी नहीं होगी, कोई दिक्कत नहीं होगी, टेंशन फ्री रहें। ये समझ लें ये कुछ नहीं कर सकता आपका recovery agent. आपके लिए हमने एक पेड सर्विस शो शुरू की है, आप इसका लाभ उठाना चाहते हैं तो उठा सकते हैं। अगर आपका लोन एक लाख रुपए से कम का है तो कोई चार्ज आपको पे नहीं करना है हमें, और एक लाख से अधिक है तो आपको चार्ज पे करना पड़ेगा, राइट। आपको अच्छे तरीके से गाइडेंस मिल जाएगा। ये हमारा व्हाट्सअप नंबर है, आप इस पर संपर्क कर सकते हैं।